इंस्टाग्राम के लिए रील बनाना पड़ी मौत से हाथ धोना। जी हाँ साथियों, ये बेहद हैरान करने वाली, दिल थाम के बैठेगा इस खबर को सुनने से पहले। तो साथियों, जानेंगे पूरे मामला, बस निवेदन है वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। भेड़ाघाट में टीचर और दो स्टूडेंट नर्मदा नदी में डूब गए। आखिरकार क्यों क्यों डूब गए? घटना बता दें दोस्तों, कटनी के विजयराघवगढ़ टीचर में आठ स्टूडेंटों का ग्रुप बुधवार दोपहर न्यू भेड़ाघाट की पिकनिक मनाने पहुंचा था। छात्र रेलिंग पार करके नदी के किनारे इंस्टाग्राम की रील बनाने लगे। इस बीच छात्रा का इंस्टाग्राम की रील बनाते बनाते पैर फिसल गया और वो नदी में जा गिरी। उसे बचाने की कोशिश में एक छात्र और टीचर भी बह गए। छात्रा का शव घटना के एक घंटे बाद चट्टानों में फंसा मिला, लेकिन अब तक टीचर और छात्र के शव को लापता है। छात्र अभिषेक चौधरी ने बताया कि टीचर राकाश आर्य बात करें राकाश आर्य पैरामेडिकल कोर्स में एडमिशन के लिए लेकर आए थे। चार दोस्त फिर बात करें प्रभाव लोधी, अनिल रेदासी और सत्यम बारी, वो एक दिन पहले यानी सोमवार को ही जबलपुर आ गए थे, जबकि धनेश्वरी, खुशबू सिंह और राम साहू मंगलवार सुबह पहुंचे थे। हम सभी बचपन के दोस्त हैं, आठवीं क्लास तक पढ़ रहे थे, पढ़ते थे, पढ़े थे। सभी दीनदयाल चौक में एक होटल में रुके थे। अभिषेक ने बताया कि सीजीएस कॉलेज में एडमिशन लेने के बाद हम रूम देखने गए थे। हम वहां पहुंचे तो मकान मालिक नहीं पहुंचे, मकान मालिक नहीं थे। वह चाबी पड़ोसी को दे दिया करते थे और पड़ोसी भी घर पर नहीं थे। ऐसे में चाबी नहीं मिली और हम सब ने मिलकर भेड़ाघाट जाने का प्लान बनाया। इसके बाद सभी ऑटो से भेड़ाघाट पहुंचे हैं। छात्र धनेश्वरी सोनी के मुताबिक भेड़ाघाट पहुंचने के बाद सभी रोपवे में घूमे। थकान महसूस होने पर हाथ मुंह धोने के लिए संगमरमर के पत्थरों पर बैठ गए। साथ ही छात्र इंस्टाग्राम की रील बनाने लगे। खुशबू ने उन्हें मना किया और कहा कि चार साल तक ही हमें यहीं नहीं यहीं रहना है, बाद में रील बना लेंगे। लेकिन छात्रा नहीं मानी और इंस्टाग्राम की रील बनाने लगी। खुशबू उठने लगी तभी वो डिसबैलेंस होकर बहाव में गिर गई। टीचर राकेश ने हाथ पकड़कर बचाने की कोशिश की तो लेकिन बहाव तेज होने की वजह से वो भी बह गए। दोनों को बचाने के लिए छात्र राम साहू ने भी कोशिश की, लेकिन वो नर्मदा के तेज बहाव में बह गया। रूम को साफ कर खरीदारी करने की तैयारी थी। पिता ने तीन महीने से नहीं देखा था बेटे राम साहू को। साथियों, बेहद रोंगटे खड़े कर देने वाली खबर। शेयर लाइक करें। Thank you.